नमस्कार दोस्तों, मैं पंडित के के शर्मा, संपादक ज्योतिष गुरु मासिक पत्रिका, स्वागत करता हूं आपका इस YouTube channel में और स्वागत करता हूं आपका इस खास कार्यक्रम में। इस खास कार्यक्रम में हम आपके समक्ष उपस्थित हैं बहुत ही ज्ञानवर्धक, रोचक, जिज्ञासु और बड़े काम की जानकारी लेके। काम की इसलिए क्योंकि आज हम आपके समक्ष जो जानकारी लाए हैं वो व्यवसायी वर्ग, व्यापार से जुड़े जो लोग हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा कारगर है कि किस तरह से आप अपने व्यापार व्यवसाय को अच्छा चला सकते हैं या वहाँ पर जो आपको मुश्किलें आ रही हैं उनसे आप पूरी तरह से कैसे बच सकते हैं। यानी आपको आज ऐसे सफलता के सूत्र बताने जा रहे हैं जिनको आप अपने जीवन में अगर अपनाते हैं तो जो आपका व्यापार व्यवसाय वहाँ पर आप पूरी तरह से पूर्णतः सफल रह सकते हैं। यहाँ पर हम कुछ ऐसे उपाय भी बताने जा रहे हैं कि जिनको करने से किसी भी तरह का गतिरोध, अवरोध या समस्या उत्पन्न ही नहीं होगी। यानी ये बड़ी समस्या रहती है कि पहले समस्याएं उत्पन्न होती हैं फिर उनका समाधान खोजना पड़ता है। तो इन उपायों को करने से अच्छी बात यह रहेगी कि आपको किसी भी तरह की समस्या से दो चार नहीं होना पड़ेगा। और ये जानकारी हम सभी राशि के जो जातक हैं उनको अलग-अलग वीडियो में देने जा रहे हैं। हम बात कर चुके हैं पहले मेष राशि के जो जातक हैं उनको क्या करना चाहिए अपने कार्यस्थल पर ताकि वो सफलता पा सकें। अब हम बात कर रहे हैं बिना देरी किए अगली राशि की, यानी वृष राशि की। यानी जो जातक वृष राशि के हैं उनको कौन से कौन से ऐसे उपाय हैं जिनको अगर वो अपने एक तरह से जीवन में अपनाते हैं तो वो किस तरह से अपने व्यापार व्यवसाय में सफलता प्राप्त कर सकते हैं। जो वृष राशि के जातक हैं उनको ध्यान ये रखना है कि अपना जो उनका व्यापार स्थल है वहाँ पर जो उनकी सजावट करनी है, यानी जब हम किसी भी व्यापार स्थल को अपने को अच्छे से सजाते हैं, संवारते हैं, तो वहाँ जो कलरों का इस्तेमाल होता है, जो हम रंगों का इस्तेमाल करते हैं, तो वृष राशि के जो जातक हैं उनको क्या चाहिए, हल्के रंगों का प्रयोग करना चाहिए। यानी आप चमकीले रंग और हल्के रंग, यानी चमकीले रंगों का भी इस्तेमाल करें, साथ में हल्के रंगों का भी प्रयोग आप करें। और प्रत्येक दिन, यानी नित्य प्रत्यत प्रत्येक दिन, या कम से कम अगर हर रोज़ संभव नहीं है तो एक बार हफ्ते में शुक्रवार के शुक्रवार आपको तीव्र सुगंध यानी अधिक खुशबू वाले जो सफ़ेद पुष्प होते हैं अपने आराध्य देव की उनसे पूजा करनी चाहिए। पूजा स्थल पर जो आपने पूजा स्थल अपना बना रखा है वहाँ पर माता लक्ष्मी के साथ में एक स्फटिक श्री यंत्र भी वहाँ पर रखें, या पूजा स्थान में एक स्फटिक श्री यंत्र को भी स्थान देना आपको बहुत ज़्यादा आपके लिए लकी रहेगा, बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। अगर संभव हो तो आप अपने कार्यालय के पूर्व अथवा उत्तर दिशा में एक मछली घर भी रखें।
मछलियों को पालने का एक पोट भी आप अपने जो कार्यस्थल है वहाँ पर छोटा ही सही पूरब में या उत्तर में अवश्य रखें। इससे भी आपको बहुत ज़्यादा सकारात्मक एनर्जी मिलती है और आपकी जो समस्याएं उन पर थोड़ा सा अंकुश लगता है। जिस स्थान पर आपके जो वर्कर हैं, कर्मचारी हैं, वो बैठते हों, जहाँ भी बैठते हों, उस जगह के उत्तर दिशा की ओर एक शीशा भी लगाना चाहिए। और इस राशि के यानी वृष राशि के जो जातक हैं उनको अपनी अलमारी जो बना रखी है उस अलमारी में इत्र अवश्य ही रखना चाहिए, यानी इत्र या खुशबू वाली कोई चीज़ वहाँ अवश्य ही रखें। और स्वयं भी आप खुद भी इत्र का प्रयोग, खुशबू वाला उसका प्रयोग करें। जिस स्थान पर आपका कोई विशेष कर्मचारी यानी जो आपकी कंपनी का विशेष कर्मचारी है वो जहाँ बैठे, जिस जगह पर वो बैठा हुआ है विशेष कर्मचारी आपका, उसकी जो टेबल है, उसकी जो मेज है, उसके नैऋत्य कोण में एक स्फटिक का ग्लोब भी रखें। उसके साथ माह में कम से कम पाँच बार ग्लोब रखें। इसके अलावा क्या करें, महीने में कम से कम पाँच बार श्री सूक्त अथवा श्री लक्ष्मी स्त्रोत या ललिता सहस्त्र नाम स्त्रोत का पाठ भी अवश्य करना चाहिए। माह में एक बार पूरा प्रयास करिए कि माह में कम से कम एक बार किसी भी शुक्रवार को नौ वर्ष से छोटी आयु की जो कन्याएं होती हैं उनको अपने निवास स्थान पर बुलाएं और उनको साबूदाने से बनी हुई खीर और उपहार उनको अवश्य दें। व्यवसाय स्थल अथवा अपना जो निवास उसके निकट में जो भी मंदिर हो उस मंदिर में धूप बत्ती, अगरबत्ती या खुशबू की चीज़ों को दान भी करते रहना चाहिए। ऐसा प्रत्येक महीने कम से कम एक बार करने का प्रयास करें। आपके काम में, आपके व्यापार में, आपके बिजनेस में जिस तरह की भी जो प्रॉब्लम्स आ रही होंगी उनमें निश्चित रूप से कमी होगी, या ये कहें कि बिना प्रॉब्लम, बिना समस्या का जीवन आपका कार्यस्थल पर गुजरने लगेगा। चलिए आगे फिर बात करेंगे अगली राशियों के बारे में, यानी मिथुन राशि से लेके मीन राशि तक के जातकों को क्या करना चाहिए अपने कार्यस्थल पर ताकि उनका व्यापार व्यवसाय अच्छा चले और उसमें किसी भी तरह की रुकावटें या मुश्किलें ना आए। दोस्तों, यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत करें, साइड में लगे हुए बेल आइकॉन को दबाएं। जानकारियां अच्छी लगें तो दूसरों के साथ शेयर भी करें। एक बात और है जो बड़ी ज़रूरी कि हम प्रत्येक दिन प्रातः साढ़े सात बजे उपस्थित होते हैं लाइव, उस दिन का राशिफल लेके, उस दिन का पंचांग लेके, उस दिन का राहु काल लेके और आपके द्वारा जो प्रश्न भेजे जाते हैं उनके उत्तर लेके। तो चलिए सुबह भी देखते रहिए और अन्य जो वीडियो आपके ज्ञानार्जन के लिए दी जाती हैं उनको देखें, दूसरों के साथ शेयर करें। चलिए आज के लिए इतना ही, आज्ञा दीजिए, नमस्कार।